नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल सिधान्त के एरोपाइंट में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टाफ नर्स के लिए बहुती बड़ी खुसकबरी के बारे में तो जीहां दोस्तों यहां पर UPNHM की ओर से 38-70 पोष्ट के लिए स्टाफ नर्स की वेकैंसी आने वाली है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं चिकिस्सा सिच्छा विभाग की ओर से 940 और स्वास विभाग की ओर से 29-30 पदों के लिए उत्तर प्रदेश लोग सेवायों को अधियाचन भेजा चा चुगा है दोस्तों तो वीडियो को पूरा देखिए गा वीडियों में बात करेंगे की पूरी डिटेल के साथ क्या कैसे कितनी वेकैंसी यहां पर आने वाली हैं दोस्तों जो वेकैंसीहों बेलकुल प्रमानेंट रहेंगी वीडियो पिए स्टाइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो चलिए वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल ऑफीसली न्यूज है लखनवु का न्यूज पेपर है दोस्तों इसमें लिखा है शूबे में खुली नौ सो चालिस पतों के लिए उत्तर प्रत लोक्सेवायो के पास अधियाचन भेजा है तो यहां पर आप देख सकते हैं स्वास्ति विभाग की और इंटीन्हिस-पतो और चिकिस्सा सिच्छा विभाग की ओर से 940 पदों के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पास अधियाचन यहां पर भेजा गया है जिला स्पताल होया सामुदाइक स्वास्त के हैं सभी कई वर्सों से नर्सों की समस्य से जूज रहे थे इस वर्स खुले या खुले स्पतालों को छोड़ जिया जाए तो भी स्वास्त विभाग के स्पतालों में नर्स के 22-45 पद रिक्त थे इस टाफ नर्स के कुल स्रीजित पर 6143 पदों की तुलना में महज 38-98 नर्सेजी तैनाथ हैं इस बीच नए स्पताल भी तेजी से खुले हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुल यहाँ पर स्टाफ नर्स के 6143 पद जो अभी तक यहाँ पर खाली हैं जिसमें से 38-98 नर्सेजी तैनाथ हैं और बाकी के जो पोष्ट हैं यहाँ पर भरे जाएंगे जल से जल तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है नर्सिंग सेवा नीमा ओली बदलने के बाद इनकी भरती का जिम्मा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयो को सौप दिया गया है परमुक सचीव अर्बिंद कुमार ने बताया कि नए अस्पताल खुलने का बदली जरूरतियों के अनुसार 29-30 पदों के लिए अधिया चान आयो को भेज दिया गया है वहाँ पार्ठी करम को अंतिम रूप दिया जा रहा है ताकि परिच्छा के माध्यम से पारदर्सी तरीके से नियुक्तिया हो सके उधर मेडिकल कॉलेज में जुड़े अस्पताल भी नर्सों की कमी से जूज रहे हैं नए खुले अंबेटकर नागर कन्नोज जलोन आजमगर सहरनपूर मेडिकल कालेज में नर्सों के 433 पद रिखता है अन्न मेडिकल कालेज में 507 पद रिखता है चिकिस्ता सिच्छा महानी देशक डाक्टर बी एं तिरपाठी ने बताया कि 940 पद पर नर्सों की भरती के लिए अधियाचन लोकसेवायो को भेज दिया गया है स्वयम आयोक के अध्धस से बेटकर जल्द नियुक्ति की परिक्रिया सुरू करने को कहेंगे जैसा कि आपको पता है उत्तर प्रदेश में बहुत से जो मेडिकल कॉलेज हैं नए यहाँ पर खुले हैं जिसमें की इस्टाफ नर्स के पद रिक्त हैं तो यहाँ पर चिकिसा सिच्छ विभाग की ओर से भी 940 पदों के लिए यहाँ पर अधियाचन भेजा गया है आयोक को यहाँ पर लिखा आ रहा है सन्विदा पर तैनात नर्सों को अधिमान कई वर्सों से नर्सों की कमी से निपढ़ने के लिए स्वाज विभाग नर्सों को सन्विदा पर तैनात कर काम चला रहा था अब स्वास्य भरती की पुरिया शुरू होने पर इन्हें अधिमान देने का फैसला हुआ है अधिमान मिलाकर मेरी बनेगी और उसके नुशार भरतिया होगी जैसे कि आपको पता है जो भी यहाँ पर अभी कांटेक्ट पर ही यहाँ पर जो विकेंसी जाती थी तो उसमें जो नर्सेस तैनाज थी उनको भी यहाँ पर बेटेज मिलेगा कुछ ना कुछ पर्मानेंट होने के लिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो के कलाई जरूर कर दें यहाँ पर आप जानते हैं कि चिकास इच्छा विवाग की ओर से यहाँ डाउट्टर्स के लिए जो बेकेंसी हैं उसको निकाल दी गए हैं तो जल्दी यहाँ पर स्टाफ नर्स के लिए भी बेकेंसी निकाल दी जाएंगी जो जैसे भी अपडेट आता है हम आपको अपडेट कर देंगे उसके लिए आप जो चैनल है हमारा उसको सस्क्राइब कर लीजिए थैंक यू